दोस्तों, आज की वीडियो में बात करूँगा मैं wifi कैमरे के बारे में। हमारा डॉम कैमरा है, इसको हम अलग हटा देते हैं। और आपको wifi कैमरे की अनबॉक्सिंग करके दिखाऊँगा और इसको प्रॉपर तरीके से आपको समझाऊँगा भी। आप देखेंगे कि यहाँ हमारा एक यूजर मैनुअल रखा होता है। इस यूजर मैनुअल को तो मैं समझाऊँगा ही, तो इसको साइड में हटा देते हैं। यहाँ रखा मिल जाता है हमको कैमरा और यहाँ इसका एसेसरीज। तो एसेसरीज में हम देखेंगे, एसेसरीज में हमको क्या मिलता है। ये इसका एक बॉल माउंट स्टैंड मिलता है हमको इसके अंदर, एक इसका एडेप्टर। आप देखेंगे कि कैमरे के साथ हमारा एक five volt DC output charger है और इसी में देखेंगे आप हमारा ये केबल है। अब कैमरे को प्रॉपर तरीके से मैं आपको दिखाता हूँ निकाल करके बाहर। कैमरा कितने प्यारे लुक में। ये हमारा एक लैन केबल के लिए पोर्ट है आर जे फोर्टी फाइव। ये हमारा एक रीसेट बटन होता है इसके अंदर। ये हमारा डी सी पिन। तो सबसे पहले हम इसमें इनपुट सप्लाई लगा लेते हैं, उसके बाद इसको प्रॉपर तरीके से समझाऊंगा। हमने अपने कैमरे में पावर सप्लाई लगा दी है। आप देख सकते हैं कि जो 5 वोल्ट डीसी आउटपुट हमारा एडेप्टर है उसके साथ हमने अपना कैमरे में कनेक्ट कर दिया है। कुछ सेकंड बाद हमारे कैमरे के अंदर लाइट आएगी और एक साउंड आएगा।
Camera is starting now. Please wait. Waiting for Wi-Fi connection.
जैसे ही हमारा कैमरा स्टार्ट होता है हमको एक बार इसको रीसेट कर लेना होता है। रीसेट बटन को 10 सेकंड मैक्सिमम हम प्रेस करके रखेंगे तो कैमरा हमारा साउंड करेगा कि
Reset success. Camera is rebooting now. Wait.
दोस्तों हमने पावर सप्लाई लगा के रखी हुई है। आप कैमरे में नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर हमारा एक एसडी कार्ड का स्लॉट है। यहाँ पर हम एसडी कार्ड दबा करके इंसर्ट कर सकते हैं।
Waiting for Wi-Fi connection.
जब तक हमारा कैमरा कनेक्ट नहीं होगा हमारे फ़ोन में ऐप के थ्रू, तब तक ये ऐसे ही साउंड करता रहेगा कि वेटिंग फॉर wifi कनेक्शन। ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक आईआर सेंसर लगा हुआ है जो हमारा नाइट विजन का काम करता है। इसको मैं दबाया हुआ हूँ तो कैमरा समझ रहा है कि अंधेरा हो गया, तो वो नाइट vision के लिए लाइटें जल गई हैं।
Waiting for Wi-Fi connection.
जैसे ही अंधेरा होगा तो ये अंधेरे में भी आपको क्लियरली दिखाएगा। वो भी मैं आपको दिखाऊंगा अभी कमरे के अंदर अंधेरा करके। तब तक हम अपने फ़ोन के अंदर ऐप इंस्टॉल कर लेते हैं। आप किसी भी कंपनी का कैमरा लेते हैं, आपको उसके ऊपर ऐप का नाम दिखाई देगा और नीचे आपको क्यूआर कोड स्कैनर भी होगा, क्यूआर कोड भी होगा, उसको आप फ़ोन से स्कैन करके इसका ऐप डाउनलोड कर लेते हैं।
Waiting for Wi-Fi connection.
तो हम दूसरे वाले फ़ोन में ऐप डाउनलोड कर लेते हैं, फिर आपको प्रॉपर तरीके से समझाता हूँ। ऐप का नाम लिखा हुआ है, वही हमने प्ले स्टोर में सर्च कर लिया है, ऐप को इंस्टॉल कर रखा है। मैं इसको open कर लेता हूँ।
Waiting for Wi-Fi connection.
जैसे ही हम अपने ऐप को ओपन करेंगे, ये कुछ परमिशन मांगेगा, इसको हम एग्री करेंगे और साइन अप करेंगे। सबसे पहले साइन अप करने के लिए यहाँ पर हमको एक ईमेल आईडी डालनी होगी। यहाँ पर मैं कॉपी कर रखी है, उसको मैं डाल देता हूँ।
Waiting for Wi-Fi connection.
अभी मेरी ईमेल आईडी पर एक वेरिफिकेशन कोड जा रहा है। इस वेरिफिकेशन कोड को मुझे इसमें एंटर करके अपने ऐप को लॉगिन करना होगा।
जैसे हम अपना ईमेल आईडी में आया हुआ पासवर्ड को एंटर करते हैं तो यहाँ पर एक सेट पासवर्ड का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर हम एक सेट पासवर्ड कर देते हैं admin at the rate one two three, इसको डन करेंगे और यहाँ गो टू ऐप पर क्लिक कर देंगे। थोड़ा सा टाइम लग रहा है इसको ओपन होने में, इस पर गोट इट पर क्लिक करके और यहाँ से हम एक जो इसका कैमरा है वो सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ E P E twenty one model है हमारा, जो आप यहाँ देख सकते हैं ई ट्वेंटी वन मॉडल है। अपने ऐप में जा कर के हम नेक्स्ट स्टेप करेंगे और इसको परमिशन देना है। यहाँ हमको एक वाईफाई कनेक्ट करना होगा, तो यहाँ पर हम अपने फ़ोन में वाईफाई कनेक्ट कर लेते हैं पहले। जैसे ही हमारे फ़ोन के अंदर वाईफाई कनेक्शन हम एंटर करेंगे तो यहाँ पर भी ऑटोमेटिकली वाईफाई ले लेगा और यहाँ पर हम वाईफाई का पासवर्ड डालेंगे। हमने वाईफाई का पासवर्ड एंटर कर दिया है और नेक्स्ट करेंगे। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे हमारे फ़ोन में एक क्यूआर कोड आ जाएगा। इस क्यूआर कोड को हमें इस कैमरे से स्कैन करना है। जैसे ही हम स्कैन करेंगे तो हमारे कैमरे से एक साउंड आएगा एक्सेप्टेड का। आप देख पाएंगे कि मैं अपने कैमरे से इस क्यूआर कोड को स्कैन कर रहा हूँ।
Wi-Fi connecting, please wait.
Wifi connected please wait हमारे कैमरे ने साउंड किया है, तो हम कैमरे को साइड में रख देंगे और आई हैड टू प्रमोट पर क्लिक कर देंगे। अभी हमको थोड़ा सा वेट करना है। हो गया है। अब यहाँ पर आकर हम क्लिक करेंगे स्मार्ट कैमरा और यहाँ डन कर देंगे। हमारा कैमरा ऑनलाइन है। आप देख सकते हैं कि मैं बैठा हूँ तो मेरा रिकॉर्डिंग शो हो रहा है। इस कैमरे को मूव करने के लिए यहाँ मैं डायरेक्शन पर क्लिक करूँगा। आप देखेंगे कि मेरा कैमरा जैसे ही मैं यहाँ टच कर रहा हूँ मेरा कैमरा ऊपर नीचे हो रहा है। अगर मैं इसको ऊपर दबाऊंगा तो कैमरा ऊपर होगा। ये मेरा रूम पार्टनर है तो ये दिखाई दे रहा है आपको। और फिर से कैमरे को घुमाना चाहें आप फिर से घुमा सकते हैं। तो आप लाइव अपने कैमरे को घुमा सकते हैं यहाँ प्रेस करके। आप आराम से सब कुछ देख सकते हैं। दोस्तों आप देखेंगे कि मेरा रूम पार्टनर उधर पड़ा हुआ है और मेरा कैमरा यहाँ लगा है तो मुझे लाइव यहाँ दिख रहा है। अगर मैं इस ऑडियो के बटन पे हटा दूंगा, जहाँ आप देखेंगे कि ऑडियो मैंने अभी काट रखी है तो वो ऑडियो सुनाई नहीं दे रही है मुझे। अगर मैं इस पर हटा दूंगा तो मुझे जो भी मेरा रूम पार्टनर ललित बोलेगा, अभी देखो मैं पास में हूँ तो सारी आवाज़ें मुझे ही सुनाई दे रही हैं। अगर कैमरा मेरा दूर लगा होगा, यहाँ से मैं आवाज़ को रोक भी सकता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी।